दोस्तों, लद्दाख को जम्मू कश्मीर से अलग हुए लगभग दो साल हो गए और ये एक अलग यूनियन टेरिटरी बन चुका है। और अब इसी लद्दाख ने अपना स्टेट एनिमल और स्टेट बर्ड दोनों चुन लिया है। तो इस बार के प्रीलिम्स के लिए बहुत ज़रूरी है आप इन दोनों के बारे में जानें, state animal and state bird दोनों के बारे में हमें मालूम होना चाहिए, आईयूसीएन स्टेटस से लेके बाकी कंजर्वेशन के बारे में क्या चल रहा है, सब कुछ नॉलेज आपको होना चाहिए। तो दोस्तों, जो मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मेरा नाम Kinjal Choudhary है। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहाँ पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे और नीचे दी गई मेरी Unacademy प्रोफाइल है जहाँ पर आप मुझे फॉलो करें तो मेरे द्वारा बनाया गया जितना भी फ्री Special Classes है उन सभी का नोटिफिकेशन आपको वक्त के साथ मिलता रहेगा। तो दोस्तों, इससे पहले आगे बढ़े, आपके लिए एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो कि आप पॉज करके आंसर कर सकते हैं। तो ये आया हुआ सवाल है, काफ़ी अच्छा सवाल था, तो देखिए क्या आप इसको आंसर अब कर सकते हैं। तो न्यूज़ में क्या है? तो न्यूज़ में है लद्दाख ने कल यानी वेडनेसडे को दो इंडेंजर्ड स्पीशीज, एक Snow Leopard, एक Black Necked Crane, इन दोनों को आप अगर देखें तो अपना स्टेट एनिमल और स्टेट बर्ड चुन लिया है। तो दोनों का क्या आईयूसीएन स्टेटस है और उनके बारे में कुछ जानकारी जल्दी से अब हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे दोस्तों Snow Leopard. तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर बड़ा ही मैजेस्टिक क्रीचर है। तो ये 3000 मीटर से ऊपर की एल्टीट्यूड पर पाया जाता है। भारत की बात करें तो भारत में पांच स्टेट जो कि हिमालयन स्टेट्स हैं ऑब्वियसली 3000 मीटर से ज़्यादा हाइट पर, तो वहां पर आपको Snow Leopard देखने मिलेगा। तो Jammu Kashmir, Ladakh union territory, Jammu Kashmir union territory, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Sikkim, Arunachal Pradesh. तो यहाँ पर आप डाल दीजिए जरूर जम्मू कश्मीर के साथ अब लद्दाख भी आ चुका है। तो ये कुछ रीजन्स हैं जहां पर आपको मेजरली Snow Leopard दिखेगा। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में ये शेड्यूल वन है। एंड सीएमएस की बात करें, convention on the conservation of migratory species, तो उसमें भी इसको हाईएस्ट डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन है अपेंडिक्स वन का। इसके सिवा दोस्तों साइट्स का टाइगर इन्फोर्समेंट टास्क फोर्स लिख लीजिए, साइट्स का टाइगर इन्फोर्समेंट टास्क फोर्स इसके भी कंजर्वेशन को ओवरसी करता है, तो ये आपको मालूम होना चाहिए। इसके सिवा ग्लोबली आप देखें तो Snow Leopard बारह देशों में पाया जाता है, चाइना में, भूटान में, नेपाल में, इंडिया में, पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, रशिया में एंड मंगोलिया में। तो आप मैप में देख सकते हैं दोस्तों। तो ये जो डार्क कलर में ये रेसिडेंट है जहां पर लद्दाख, जहां पर Snow Leopard मिलता है, और जो लाइट कलर में आप देख रहे हैं ये सब पॉसिबली रेसिडेंट है, कभी-कभी देखने मिलता है, but most of the time resident वाले इलाके जो डार्क कलर में है वहीं पर आपको देखने मिलेगा। इंडिया की बात करें दोस्तों तो इंडिया में जो इलाका है इसके टोटल हैबिटेट का बस फाइव परसेंट है। इसके बावजूद इंडिया में जो पॉपुलेशन है वो टेन परसेंट है, यानी कि इंडिया बहुत बड़ा पॉपुलेशन ऑफ Snow Leopard को सपोर्ट करता है। तो लद्दाख के Snow Leopard को अपने स्टेट एनिमल बनाने से एक नई प्रोटेक्शन भी और लोगों में भी एक नई जागरूकता पहुंचेगी और snow leopard के कंजर्वेशन में और ज़्यादा स्टेप्स उम्मीद की जा रही है आने वाले दिनों में लिए जाएंगे। चलिए दोस्तों अगले पक्षी के तरफ चलते हैं। तो आप इतना जानिएगा snow leopard का आईयूसीएन स्टेटस क्या है, वल्नरेबल है, ये जरूर जान लें। चलिए अब अगले पक्षी की तरफ चलते हैं, वो है black necked crane. तो black necked crane का अगर आप आईयूसीएन स्टेटस देखें तो क्या है, नियर थ्रेटेंड, नियर थ्रेटेंड, ये आईयूसीएन स्टेटस है रेड लिस्ट। तो ये लोकेशन कहाँ पाया जाता है, तो ये हाई एल्टीट्यूड में जो वेटलैंड्स होते हैं, लेक्स वगैरह एंड कुछ पॉन्ड्स वगैरह, उन इलाकों में आपको दिखेगा हाईलैंड में। तो तिब्बतन प्लेटू आप देख सकते हैं, वैसे ही आप चाइना में सिचुआन में देख सकते हैं, ईस्टर्न लद्दाख में आप देख सकते हैं। ईस्टर्न लद्दाख की बात करें तो चांगथांग रीजन है जहां पर black necked crane पाया जाता है। तो यही इसके मेन ब्रीडिंग ग्राउंड है जहां पर black necked crane दिखता है। बाकी लोअर एल्टीट्यूड में ये विंटर्स में आता है, जैसे कि भूटान में, अरुणाचल प्रदेश में ये विंटरिंग ग्राउंड है, विंटर्स में नीचे उतर जाता है हाइट में, एल्टीट्यूड में, तो इन इलाकों में देखने मिलता है। तो ये black necked crane है, ये किससे एसोसिएटेड है, वेटलैंड से, हाई एल्टीट्यूड में पाए जाने वाले वेटलैंड से। तो दोस्तों इनकी जो ये black necked crane है ये बुद्धिस्ट कम्युनिटीज के द्वारा बहुत ज़्यादा रिवर्ड है, पूजा की जाता है, पूजा की जाती है इनकी, और इनको काफ़ी मतलब पूज्य मानते हैं। इसके पीछे कारण है इनको छठवें दलाई लामा तो उन्हीं का अवतार जैसा माना जाता है, तो काफ़ी ज़्यादा इज्जत इनकी की जाती है black necked crane की। तो इस दो, दोस्तों इसको काफ़ी थ्रेट फेस करना पड़ रहा है। सबसे पहले तो इनके जो अंडे होते हैं वो जो फेरल डॉग्स हैं, जंगली कुत्ते या फिर जो कुत्ते हैं स्ट्रे डॉग्स जिनको हम कहते हैं, वो आए दिन इनके अंडे को खा जाते हैं, इनके चिक्स को, इनके बच्चों को मार देते हैं। इसके सिवा हर हाई एल्टीट्यूड इकोसिस्टम में या फिर रादर हर नेचुरल इकोसिस्टम में आपको कुछ ये थ्रेट तो देखने मिलेगा। वो क्या है, ह्यूमन प्रेशर। ह्यूमन बहुत तेजी से डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स कर रही है, फॉरेस्ट है तो फॉरेस्ट फ्रैगमेंटेशन हो रहा है, वेटलैंड्स की बात करें तो वेटलैंड्स एनक्रोचमेंट हो जा रहा है। वैसे ही ग्रेजिंग प्रेशर है, ये जहां पर रहते हैं, snow leopard भी जहां रहता है, तो वहां पर जो ग्रासलैंड्स हैं वहां पर जो कम्युनिटी है, जो local grazing nomadic pastoral nomads community है, वो क्या करते हैं, अपने चरवा, अपने जानवरों को लेकर चरने इनके ग्राउंड्स में आ जाते हैं। जैसे कि अगर इंडिया की बात करें तो गुर्जर्स, बकरवाल्स आए दिन वो ग्रासलैंड्स में अपने जानवरों से च-, अ, उन ग्रासलैंड्स को अपने जानवरों के द्वारा वो चरने आ जाते हैं जानवरों को लेके, तो जिस वजह से वो जानवर उनके ग्रासलैंड्स को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं और इस वजह से वहाँ पे जो इंडी, वहाँ पर जो जान, जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उनके लिए वो जो इकोसिस्टम है वो कंड्यूसिव नहीं रह रहा है। तो इस वजह से भी काफ़ी प्रेशर है, ग्रेजिंग प्रेशर भी है, black necked crane को भी ये देखना देखना देखने में मिल रहा है। तो I hope दोस्तों आपको ये चीज़ें याद रहेंगी, आईयूसीएन स्टेटस याद रखिएगा और इनके बारे में ये जो आपको बताया है मैंने बाकी ज्ञान वो भी ज़रूर याद रखिएगा। तो चलिए आज का सवाल देख लेते हैं। अगर आप कंट्री साइड में, गाँव में कहीं पर पैदल वॉक करें तो आप कुछ बर्ड्स देखेंगे जानवरों के साथ चल रहे हैं, और जैसे ही जानवर चलते हैं तो उससे जो हलचल होती है, उससे जो इंसेक्ट्स उभरते हैं उनको वो जाके खा लेते हैं ग्रासेस में। तो ये कौन सी बर्ड हो सकती है? पेंटेड स्टॉक, कॉमन मैना, black necked crane. You are likely to see, likely to see का मतलब क्या होता है? लाइकली टू सी का मतलब कि आप काफी ज्यादा देखेंगे, यानी कि वो जानवर का आईयूसीएन स्टेटस क्या होना चाहिए, लीस्ट कंसर्न होना चाहिए, तभी तो आपको दिखेगा, अदरवाइज आप स्पॉट कर रहे हैं तो जरूर कुछ बड़ी बात है। तो दोस्तों आंसर I hope आप लोगों ने कर दिया है। आंसर क्या है? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, आया हुआ सवाल है। तो answer is B, two only, common myna. तो दोस्तों अगर आप देखें तो black necked crane कहाँ मिलता है? हाई एल्टीट्यूड इकोसिस्टम में। तो गांव में आप अगर वॉक करें तो you are likely to see, इसके चांसेस तो बड़ा मुश्किल है। Black necked crane near threatened है, तो आप इतनी आसानी से इसको, और वो भी ये तो वेटलैंड्स में रहता है हाई एल्टीट्यूड में, तो आप इसको जानवरों के साथ एसोसिएट करके देख लें, इसके चांसेस तो बड़े कम हैं। तो थ्री तो आप ऐसे ही अगर देखें तो आप एलिमिनेट कर सकते थे, तो आपको ए और बी में डाउट हो सकता था। बाकी दोस्तों आप पेंटेड स्टॉर्क अगर देखें तो पेंटेड स्टॉर्क आईयूसीएन स्टेटस इसका भी नियर थ्रेटेंड है। ये जो पक्षी है ये पेंटेड स्टॉर्क है, इसका हैबिटेट वेटलैंड्स होता है, मछली वगैरह खाता है, तो कीड़े वगैरह खाने के लिए कैटल के पीछे पीछे नहीं चलता। बाकी सही बात है, आप अगर कॉमन मैना देखें तो ये आपने बहुत कॉमनली शायद देखा ही होगा घर के आसपास, टिटहरी नाम से भी कई लोग कई जगह पे इसको बुलाया जाता है। तो आईयूसीएन स्टेटस इसका लीस्ट कंसर्न है, बहुत कॉमनली दिखता है एंड ये जानवरों के पीछे पीछे चलता है, जैसे जैसे वो चलते हैं घास में जरा से भी मूवमेंट होता है तो उससे कीड़े उभर जाते हैं, तो ये जाके उस घास में जो कीड़े हैं उसको खा लेता है। तो ये ओपन वुडलैंड में मिलता है, लोगों के साथ अर्बन इलाकों में, सेमी अर्बन इलाकों में दिखता है एंड कल्टीवेशन वाले, खेती वाले इलाके में भी कॉमन मैना बहुत कॉमन है। तो आंसर क्या था दोस्तों इसका? बी टू ओनली। तो दोस्तों जब भी Unacademy आए यूज कोड KC10, क्योंकि इससे सिर्फ टेन परसेंट ऑफ नहीं मिलेगा, आपको बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और डायरेक्टली मेरे द्वारा आपको बेस्ट मेंटरशिप मिलने वाली है। तो आप बस मुझसे सीधा संपर्क करें, उसके बाद आपको आगे की गाइडेंस की जिम्मेदारी मेरी हो जाएगी जैसे ही आप कोड KC10 use करेंगे। ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है, यहाँ पर आप मुझसे जुड़ सकते हैं। स्पेशल क्लास में नया फीचर है रेज हैंड, जहाँ पर आप अपने वॉइस के थ्रू सवाल पूछ सकते हैं एंड एजुकेटर आपके सवाल का जवाब भी देंगे। तो ऑफलाइन में भी ऐसी फैसिलिटी नहीं है, वैसी फैसिलिटी आपको डायरेक्टली मिल रही है।
बहुत सारी Special Classes चलती रहती है, पॉलिटी की चल रही है जिसमें हम क्विज के थ्रू पॉलिटी पढ़ रहे हैं, रिकॉर्डेड Special Classes हैं, साइंस एंड टेक एनवायरनमेंट सब पढ़ रहे हैं, इंडिया की बेस्ट एजुकेटर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो एक बार Unacademy सब्सक्रिप्शन ले लिया तो सारे कोर्सेज जितने भी Unacademy में हैं, जितने भी एजुकेटर्स के हैं, सब आपको अवेलेबल हो जाएंगे। थ्री इन वन ऑफर चल रहा है, Unacademy नोट्स दस हज़ार की आपको मिल रही है, लोन्स मिल रहे हैं और दो मंथ की सब्सक्रिप्शन की भी फैसिलिटी है, पंद्रह हज़ार रुपये में ये उपलब्ध है। दोस्तों आइकनिक एंड प्लस दो कोर्सेज हैं, प्लस सब्सक्रिप्शन की कीमत है दो साल की चौंसठ हज़ार आठ सौ रुपये, दो साल की आइकनिक की कीमत है एक लाख चार हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये। के सी वन जीरो कोड का इस्तेमाल करें एंड ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन की कीमत है चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये after using the code K C one zero, यानी टेन परसेंट डिस्काउंट के बाद। तो के सी वन जीरो बड़ा इंपॉर्टेंट कोड है, याद रखिएगा। UPSC Combat भी है, चार करोड़ रुपए की स्कॉलरशिप प्राइस है, इसका हिस्सा बन सकते हैं। एक सितंबर से दोस्तों नए बैचेस भी स्टार्ट हो चुके हैं, जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। फ्री टेस्ट सीरीज भी है, के सी वन जीरो कोड का इस्तेमाल करें और इसे अनलॉक करें। दोस्तों लर्नर्स जर्नी आपको बता दूं, दो हज़ार बाईस में अगर आप देने का सोच रहे हैं तो पहले सात महीने आपको हम स्टैटिक वगैरह पढ़ाएंगे। उसके बाद आप देखें तो दो महीने में आपको प्रीलिम्स के पहले हम स्पेशल फोकस करेंगे, प्रीलिम्स वाला जो P T three sixty five courses हैं, प्रीलिम्स स्कोर बूस्टर कोर्सेज हैं, वो सब करवाएंगे। एंड फाइनल थ्री मंथ्स में प्रीलिम्स के बाद आपको देख सकते हैं दस जून से दस सितंबर तक मेंस की तैयारी करवाएंगे, यानी कि आपकी प्रिपरेशन की स्ट्रेटेजी एंड रोड मैप बनी हुई है। अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, दो हज़ार तेईस में ज्वाइन एग्जाम देने वाले हैं, तो भी हम आपकी पूरी स्ट्रेटेजी बना के रखें हैं। पहले बेसिक एनसीईआरटी पढ़ाएंगे, फिर इंटरमीडिएट लेवल की कोर्सेज की बुक होंगी, फिर आपको प्रीलिम्स मेंस कंबाइंड पढ़ाया जाएगा, फिर प्रीलिम्स क्रैश कोर्स होगा, फिर मेंस क्रैश कोर्स होगा एंड फिर आप एग्जाम दे पाएंगे। तो कंप्लीट स्ट्रेटेजी प्रिपेयर्ड है। तो Unacademy आए, यूज द कोड के सी वन जीरो, तो जब भी आए use the code K C one zero and इसके थ्रू Unacademy में subscription. Thank you so much for joining, have a great day.